हेलो फ्रेंट्स आपने अक्सर देखा होगा कि कई बार हमारे जोडों में बहुत ज्यादा दर्ध होता है तो कई बार हम गढ़िया के दर्ध से काफी ज्यादा परिशान हो जाते हैं इसलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसे एनरजी ड्रिंक के बारे में जिसे अगर आप रुजाना सेवन करते हैं तो ये आपके शरीर से गढ़िया के दर्ध को और जोडों के दर्ध को काफी हद तक दूर कर देता है दोस्तों इस ड्रिंक को बनाने के लिए आपको जरूरत है कच्चे पपीते की वैसे तो भारत के अंदर पक्का पपीता बहुत ज्यादा खाया जाता है चहरे को सुन्दर बनाना हो पेट साफ करना हो या फिर फाइबर से यूट किसी फ्रूट का सेवन करना हो हम पके हुए पपीते का बहुत ज्यादा सेवन करते हैं लेकिर अगर आप चाहते हैं कि आपकी बाडी में बिल्कुल भी दर्ध ना रहे गठिया का दर्ध या फिर जोडो का दर्ध आपको बार-बार परिशान ना करें तो आप कच्चे पपीते का भी इस्तमाल कर सकते हैं इस juice को बनाने के लिए आप एक पतीले के अंदर दो से तीन बड़े ग्लास पानी रख लीजे और इस पानी के अंदर आप कच्छे पपीते को अच्छे तरीके से वाश करके इसके अंदर के सारे बीज निकाल कर इसके छोटे-छोटे slices या पर टुकडे करके इस पानी में डाल कर इसे धीमियाच पे पकाईए आपको ये पानी तब तक पकाना है जब तक ये पक कर आधा नहीं रह जाए आप चाहे तो इसके अंदर ग्रीन टी भी मिला सकते हैं ये ऑप्शनल है अगर आपको इसका टेस्ट थोड़ा सा अच्छा बनाना है तो आप इसे डाल सकते हैं ज अगर आप एक दिन के अंदर दो से तीन बार सेवन करते हैं तो ये आपकी बॉड़ी को काफी ज्यादा फाइदे देता है ना के वल आपकी बॉड़ी से गठिया के दर्द को धूर करता है बलकि प्रतिरोधक शंता को बढ़ा कर बिवानियों को भी आप सिक को सुदूर कर लेता है तो दोस्तों इस पपीते के जूस को आज ही बनाईए और ट्राइ करिए मेरी ब्यूटी और हैंसे रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए